हेलो दोस्तों, क्या आप सबने भी अपना प्रोविजनल एडमिशन NSTI या itot में CITS दो हज़ार तेईस चौबीस सेशन के लिए करवा लिया है? और आपके मन में ये है दोस्तों कि आपका FINAL ADMISSION कब से होगा, कब से आपकी क्लासेस स्टार्ट होगी। तो चलिए दोस्तों, आपके इस सवाल का जवाब देते हैं इस वीडियो में। इससे पहले आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इससे जुड़ी सारी जानकारी मिलती रहे और, और भी जो भी वैकेंसी हो या जो भी हो सारी ज्ञान की बातें आपको इस एक चैनल पे साथ में मिलेगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज बात करते हैं कि CITS दो हज़ार तेईस चौबीस एडमिशन का जो शेड्यूल है उसके अकॉर्डिंग तेईस चौबीस का जो क्लासेस कब से स्टार्ट होगी और FINAL ADMISSION कब से होगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं CITS दो हज़ार तेईस चौबीस का फॉर्म जो है अट्ठाईस मई को नोटिफिकेशन आया था और एक से चौबीस जून तक जो है फॉर्म भराया था और सत्रह जुलाई को इसका रिजल्ट आ चुका था क्योंकि आठ जुलाई को इसका एग्जाम हुआ था। और फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग दोस्तों बाईस जुलाई से पच्चीस जुलाई के बीच हुआ था और उसका ट्रांसफर राउंड जो है एक अगस्त को ख़त्म हो चुका था दोस्तों। और सेकंड काउंसलिंग उसके बाद आया था दोस्तों, आप सबको पता है कि पाँच अगस्त से लेकर आठ अगस्त तक सेकंड काउंसलिंग के लिए अप्लाई करने का डेट था और बारह अगस्त तक उसकी एडमिशन डेट थी। और दोस्तों उसके बाद अब क्या होगा, उसके लिए भी ट्रांसफ़र राउंड आएँगे, यानी कि जो है दोस्तों चौदह अगस्त से सोलह अगस्त क्या होगा, उसका ट्रांसफ़र राउंड होगा। इसके बाद फिर थर्ड काउंसलिंग भी दे दिया है इस बार, यानी कि थर्ड काउंसलिंग आपको उन्नीस अगस्त से लेकर के बाईस अगस्त तक होगी। और इसके बाद दोस्तों स्पॉट राउंड का एडमिशन होगा और वॉक इन एडमिशन भी इसी में होगा दोस्तों, मतलब जो जिसको FINAL ADMISSION बोलते हैं दोस्तों वो भी स्टार्ट होगा आपको कब से, अट्ठाईस अगस्त से लेकर के इकतीस अगस्त तक। और सेशन आपका कब से स्टार्ट होगा, चार सितंबर से। तो दोस्तों तो आपके मन में जो सवाल था कब से एडमिशन होगा क्लियर हो चुका होगा दोस्तों। अट्ठाईस अगस्त से लेकर के इकतीस अगस्त तक जो है FINAL ADMISSION होंगे और चार सितंबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों आप ये जान लीजिए कि इसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। दोस्तों जो आपने प्रोविजनल एडमिशन करवाया होगा उसमें जो एडमिशन स्लिप मिली होगी, प्रोविजनल एडमिशन स्लिप, वो लगेंगे। और आपके जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है दोस्तों, चाहे बी टेक हो डिप्लोमा, ये सारे के जो है जीरोक्स लगेंगे। और जितने certificate, residential caste, Aadhaar card, इन सब के भी जीरोक्स लगेंगे दोस्तों। और रही मेडिकल सर्टिफिकेट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेडिकल सर्टिफिकेट दोस्तों या तो आपके ज़िले के जो है मतलब जो मतलब सदर अस्पताल होते हैं वहाँ से आपको चाहिए, सरकारी हॉस्पिटल के। अगर आपके पास नहीं है तो आपको मतलब हड़बड़ाना नहीं है दोस्तों, आपको जाना है कहाँ, NSTI, और हर एक NSTI के अंदर जो है एक बना हुआ है दोस्तों डिस्पेंसरी, वहाँ से आपको मेडिकल सर्टिफिकेट फ्री में बन जाएगा। तो काहे के लिए आप बना के जाओगे दोस्तों, वहीं बनवा लेना। अब बात आती है दोस्तों आपका बायोमेट्रिक कब से लगना स्टार्ट होगा। जैसा कि आपने देखा दोस्तों नोटिस में दिया हुआ है कि चार सितंबर से दोस्तों क्या होगा, क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे। अब चार सितंबर से अगर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी तो बायोमेट्रिक आखिर अटेंडेंस कब से लगेगा। तो क्या होगा, जैसे ही आपके एडमिशन होंगे, जैसे कि आप अट्ठाईस से इकतीस तक हैं, तो चार सितंबर को जो आप क्लासेस जाओगे तो सबसे पहले आपको क्या बताएगा, आप बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन करवाइए। तो क्या होगा, वहाँ पे एक काउंटर लगा होगा, वहाँ पे जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। वहाँ पे बहुत भीड़ लगी होती है जनरली, क्या होता है क्योंकि सारे बच्चे लगे होते हैं, तो दोस्तों जिसको नहीं पता होता वो क्या करते हैं, उस भीड़ में लग जाते हैं। जबकि मैं आपको बताता हूँ, आप इसके लिए क्या है खुद से भी कर सकते हो। इसके लिए आप क्या करना, गूगल पे जाना, डीजीटी स्किल अटेंडेंस सर्च करना, ऊपर पे ही डीजीटी स्किल अटेंडेंस की वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ पे क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों तो सामने एक पोर्टल खुल जाएगा, जो रजिस्टर्ड है वो कैंडिडेट तो वहाँ से कर सकता है, लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हो तो उसमें क्या होगा, don't have an account click है, वहाँ पे क्लिक करिएगा। फिर वहाँ से दोस्तों फिर वहाँ लॉगिन आईडी वाली खुलती है, लेकिन आपके पास अटेंडेंस आईडी ही नहीं है, तो बगल में आप क्लिक करोगे तो यूजर रजिस्ट्रेशन आता है। वहाँ पे जब आप क्लिक करोगे दोस्तों तो वहाँ पे आप अपने डिटेल्स डालो, जैसे आपके नाम, Aadhaar number, date of birth, gender, अगर आपके पास आधार आईडी नहीं है तो मान लीजिए आपने अगर आधार के लिए अप्लाई किया हो तो आपको वर्चुअल आईडी मिलता है, आप उससे भी जो है मतलब अपना बायोमेट्रिक डाटा बना सकते हो। उसके बाद आप जैसे ही नेक्स्ट करोगे मोबाइल नंबर डाल करके, तो आपके पास क्या होगा दोस्तों, आपको मांगेगा आपके इंस्टीट्यूट का, जैसे कि इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, कौन से इंस्टीट्यूट है, और आप में डेजिग्नेशन में आप जैसे आपको ट्रेनिंग डालना है CITS के लिए, और आपके ट्रेड का नाम डालना है, ये सब डालोगे। जैसे यहाँ पे देखो लिस्ट में दिया हुआ नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, जेंडर डालना है, बारह डिजिट का आधार कार्ड डालना है, आपका ईमेल आईडी डालना है और मोबाइल नंबर डालना है, ये वगैरह जैसे ही आप डालोगे दोस्तों, उसके बाद जैसे ही रजिस्ट्रेशन करोगे और रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो दोस्तों आप पे क्या होगा, एक मैसेज आ जाएगा जो कि आपके आधार का लास्ट का डिजिट होगा दोस्तों, आठ डिजिट, यही आपका अटेंडेंस आईडी होगा, उसी को डाल करके आपको डेली बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगाना।
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो कृपया करके चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट करें, मैं सारे सवाल का जवाब।